20,000 की जो स्मार्टफोन कैटेगरी है इंडिया में हमें सबसे ज्यादा हलचल इसी कैटेगरी में देखने को मिलती है। तो सबसे ज्यादा हलचल है तो जाहिर सी बात है सबसे ज्यादा लॉन्चेस भी हमें इसी कैटेगरी में देखने को मिलते हैं। तो आपकी यही प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमने इस वीडियो में शॉर्टलिस्ट करे हैं पांच बेस्ट स्मार्टफोन जो बीस हजार रुपए के प्राइस टैग पे आप खरीद पाएंगे। और इसके साथ ही इन सभी स्मार्टफोन्स के हम प्रोस के साथ साथ कॉन्स भी बताएंगे ताकि आप बेटर डिसीजन ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो हमारी लिस्ट में पांचवें नंबर का जो फोन है वो है मोटोरोला की तरफ से Edge 20 Fusion। इस फोन में 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज का 10 बिट कलर डेप्थ वाला ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और इसमें आप 1 बिलियन तक कलर्स देख पाएंगे। इसके साथ ही इस फोन में हमें मेटल फ्रेम भी देखने को मिलता है। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में हमें मीडियाटेक डिमेंसिटी 800U देखने को मिलता है, L P D D R four X RAM देखने को मिलती है और स्टोरेज देखने को मिलता है हमें यूएफएस 2.2 का। और इस फोन का ऑन टू डू स्कोर है थ्री लाख वन थाउजेंड। तो ये फोन गेमिंग के लिए तो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। अब बढ़ते हैं इस फोन के कैमरा की तरफ। तो इस फोन के रियर में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, 108 मेगापिक्सल का हमें प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है और इससे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। और फ्रंट पे हमें देखने को मिलता है 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। तो ऑल्दो इस फोन का कैमरा हार्डवेयर काफी अच्छा है मगर स्टिल इसका जो आउटपुट है वो उतना इंप्रेसिव नहीं है। अब बढ़ते हैं इस फोन की बैटरी की तरफ। तो इस फोन में आपको 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है, 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ 13 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे, क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही हमें 3.5 इंच जैक भी देखने को मिल जाता है। और बात करें इस फोन के प्रोटेक्शन की तो इसमें दी गई है हमें IP52 की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग भी। इस फोन का वेट है 185 ग्राम और मोटाई है 8.2 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, साइबर टील और इलेक्ट्रिक ग्रेफाइट। इस फोन का six plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आप उन्नीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। और अब आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की। और पहली कमी है इस फोन का परफॉर्मेंस जो कि काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वो है इस फोन का बिलो एवरेज कैमरा परफॉर्मेंस। तो ये फोन उन लोगों के लिए है जिनको एक क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस चाहिए, इसके साथ ही एक अच्छा डिस्प्ले चाहिए, जिनको एक अच्छा परफॉर्मेंस और एक अच्छा कैमरा चाहिए, उनके लिए ये फोन रिकमेंडेड नहीं है। तो अब बात करते हैं इस वीडियो के क्वेश्चन की। तो पिछले कुछ समय से आप व्हाट्सएप पे देख रहे होंगे कि आपको प्राइवेसी पॉलिसी का नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है। तो क्या आप मेरी तरह हो जिसने अभी तक उस पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करा है या फिर आपने एक्सेप्ट कर लिया है? ये आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपने ये एक्सेप्ट कर लिया है या फिर अभी तक नहीं करा है। मैं जानना चाहूंगा मेरे चैनल के व्यूअर प्राइवेसी पॉलिसी के लिए कितने ज्यादा अवेयर हैं। और अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर की फोन की तरफ और ये इस लिस्ट का सबसे लेटेस्ट लॉन्च है और ये फोन है वन प्लस की तरफ से Nord CE 2 Lite। इस फोन में 6.59 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है और ये वन प्लस का पहला फोन है जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही ये वन प्लस का पहला फोन है जिसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। तो इस फोन के डिस्प्ले में हमें काफी अच्छे कलर्स देखने को मिल जाते हैं, मगर इस फोन का डिस्प्ले जो है वो थोड़ा डल है और कॉन्ट्रास्ट रेशियो तो ये मैच कर ही नहीं सकता है एमोलेड डिस्प्ले का। और बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलता है, L P D D R four X RAM देखने को मिलती है और स्टोरेज देखने को मिलता है आपको U F S two point two का। तो डिस्प्ले के साथ साथ ये फोन हमें प्रोसेसर में भी डिसअपॉइंट करता है और गेमिंग के दौरान इसमें हमें काफी ज्यादा लैग्स देखने को मिलते हैं। इस फोन का गेमिंग टेस्ट हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आप उसमें इसका परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं इस फोन के कैमरा की तरफ। तो इस फोन के रियर में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, 64 मेगापिक्सल का हमें प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे और इसमें आपको 4K video shoot करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। बात करें इस फोन के फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इससे भी आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। इस फोन में 5000 एम एच के लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 30 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन में आपको वाइडविन एल वन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, 6 फाइव जी बैंड देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही इस फोन में हमें out of the box Oxygen O S 12 देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉइड 11 पे बेस्ड है और ये काफी अच्छी चीज है क्योंकि हमें 20,000 के अंदर काफी लिमिटेड स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं जिसमें आपको एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड ओएस देखने को मिले। बात करें इस फोन के वेट की तो वह है 95 ग्राम और मोटाई है 8.5 एम एम। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाओगे, ब्लैक और ब्लू। इस फोन का six plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आप बीस हजार रुपए में खरीद पाओगे और इसके साथ ही इस फोन पे हमें करंटली पंद्रह सौ रुपए का बैंक ऑफर भी देखने को मिल जाता है। तो अब आखिरी में बात कर लेते हैं इस फोन की कमियों की और पहली कमी है इस फोन का कैमरा। इस फोन के कैमरा में हमें अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को नहीं मिलता है। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वो है इस फोन का डिस्प्ले, जिसकी ब्राइटनेस काफी ज्यादा लो है। तो इस वीडियो में मैं आपको जितने भी फोन बता रहा हूँ इन सभी का आपको बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ताकि आप इन सभी को बेस्ट प्राइस पे खरीद पाएं। और अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के फोन की तरफ और ये फोन है रेडमी की तरफ से नोट 11 प्रो प्लस। इस फोन में 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसके साथ ही हमें इसके स्क्रीन में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में आपको स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलता है, L P D D R four X RAM देखने को मिलती है और स्टोरेज देखने को मिलता है आपको U F S 2.2 का। और इस फोन का ऑन टू स्कोर है फाइव लाख एट थाउजेंड। अब बढ़ते हैं इस फोन के कैमरा की तरफ तो इस फोन के रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, 108 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और इस फोन में भी आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। ऑल्दो इस फोन का कैमरा अच्छा है, इसमें हमें डिटेल्स और कलर्स काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। बात करें इस फोन के फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इससे भी आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। अब बढ़ते हैं इस फोन की बैटरी की तरफ तो इस फोन में आपको 5000 एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलेगी, 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 15 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन में आपको सात फाइव जी बैंड देखने को मिल जाएंगे, डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही I P fifty three की वाटर डस्ट रेजिस्टेंस की रेटिंग और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। इस फोन का वेट है 202 ग्राम और मोटाई है 8.1 एम एम। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, ब्लू और व्हाइट। इस फोन के six plus one twenty eight जीबी वाले वेरिएंट का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है ट्वेंटी वन थाउजेंड, मगर इसमें आपको दो हजार रुपए का बैंक ऑफर देखने को मिल जाएगा। तो बात करते हैं इस फोन की कमियों की। तो ऑल्दो इस फोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, मगर इसमें आपको वाइडवाइन एल वन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, जिसके वजह से आप एच डी आर कंटेंट इस फोन में स्ट्रीम नहीं कर पाएंगे। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की, तो वो है इस फोन का फ्रंट कैमरा, जिसमें हमें काफी ज्यादा स्किन स्मूथनिंग देखने को मिल जाती है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा आर्टिफिशियल लगता है और इसके साथ ही इसमें हमें डिटेल्स भी काफी कम देखने को मिलती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो यहाँ तक पसंद आ रही है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर सकते हो, ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो है वो आप सबसे पहले देख पाए। और अब इस लिस्ट में बचे हैं सिर्फ दो फोन, और जो फोन हमारी लिस्ट में सेकंड लास्ट पोजीशन पे है वो है रियलमी की तरफ से नाइन एस ई। इस फोन में हमें 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का I P S L C D display देखने को मिल जाता है। तो ये सबसे बेस्ट रिफ्रेश रेट है इस लिस्ट के किसी भी स्मार्टफोन में। और इसके साथ ही इस फोन में हमें वाइडवाइन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इस फोन में हमें इस लिस्ट का सबसे बेस्ट प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है। इस फोन में आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी देखने को मिलेगा, L P D D R four X RAM देखने को मिलेगी और स्टोरेज देखने को मिलेगा आपको U F S two point two का। और इस फोन का ऑन टू स्कोर है फाइव लाख फोर्टी वन थाउजेंड। मगर ये फोन कैमरा डिपार्टमेंट में हमें थोड़ा डिसअपॉइंट करता है। इस फोन के रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, 48 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और इससे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। फाइव थाउजेंड एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 25 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इसके साथ ही इस फोन में हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। बात करें इस फोन के वेट की तो वो है 99 ग्राम और मोटाई है 8.5 एम एम। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, स्टारी ग्लो और अजूर ग्लो। इस फोन का six plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आप बीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। और अब आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की। और पहली कमी है इस फोन में दिए गए प्री इंस्टॉल एप्स, जो कि आपको फालतू के नोटिफिकेशन देंगे। और दूसरी कमी है इस फोन का बिलो एवरेज कैमरा परफॉर्मेंस। और अब फाइनली हम आ गए अपने लिस्ट के नंबर वन पोजीशन के फोन पे, और ये फोन है पोको की तरफ से एक्स फोर प्रो। इस फोन में हमें 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इसके स्क्रीन में हमें गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इस फोन में आपको स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलेगा, L P D D R four X RAM देखने को मिलेगी और स्टोरेज देखने को मिलेगा आपको U F S two point two का। और इस फोन का ऑन टू स्कोर है थ्री लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड। बात करते हैं इस फोन के कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, 64 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एच डी वीडियो ले पाओगे 30 एफ पी एस पे। फाइव थाउजेंड एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 41 मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में। इसके साथ ही इस फोन में हमें I P fifty three की वाटर और डस्ट रेजिस्टेंट की रेटिंग देखने को मिल जाती है। इस फोन का वेट है टू हंड्रेड ग्राम और मोटाई है 8.1 mm। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, ब्लू, येलो। इस फोन का सिक्स प्लस सिक्सटी फोर जीबी वाला वेरिएंट आप उन्नीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। और अब आखिरी में बात करते हैं इस फोन की कमियों की। और पहली कमी है इस फोन का कैमरा, जिसमें आप फोर के वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाएंगे। और बात करें इस फोन की दूसरी कमी की तो वो है इस फोन का यूआई। इस फोन में आपको एम आई यू आई थ्री देखने को मिलता है जो कि एंड्रॉइड इलेवन पे बेस्ड है। तो अपडेट्स के मामले में ये फोन फ्यूचर प्रूफ नहीं है। तो अब फाइनली बात कर लेते हैं मेरे वर्डिक्ट की। तो अगर इस लिस्ट में से मेरे को बीस हजार रुपए खर्च करके कोई फोन लेना होता तो मैं POCO X4 Pro के साथ जाता। इस फोन में मेरे को एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता, एक अच्छा कैमरा देखने को मिल जाता, ऑल्दो इसमें मैं फोर के वीडियो शूट नहीं कर पाता और इसके साथ ही मेरे को प्रोसेसर में भी थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता, पर स्टिल POCO X4 Pro मेरे को एक बेटर पैकेज देता इस लिस्ट के बाकी फोन्स के कंपैरिजन में। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और अगर आपको जानना है best smartphone under 25000 के बारे में भी तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।